चलिए, तो ये वीडियो आपके लिए एक बहुत खास वीडियो और आ चुका है, जहां पर हम बात करेंगे कि एग्जाम के बाद आपकी Cutoff क्या रहेगी, क्योंकि पेपर आपने देख लिया है, पेपर आपने अटेम्प्ट कर लिया है, आपने अपने मार्क्स भी जो है कैलकुलेट कर लिए होंगे, क्योंकि आंसर की का वीडियो एकदम 100% सही आंसर की का वीडियो All Rounder BSS के यूट्यूब चैनल के ऊपर ऑलरेडी अपलोड किया जा चुका था। यदि आपने नहीं देखा है तो जाकर के देख लीजिए, और यदि देख लिया है तो आपको अपने मार्क्स तो पता हो चुके होंगे कि 100 में से कितने आ रहे हैं या फिर 80 में से कितने प्रश्न आपके सही हो रहे हैं। अब कुछ बच्चों को कंफ्यूजन ये है कि सर बोनस मार्क कहां कहां मिलेगा, या फिर कंफ्यूजन ये है कि सर क्या ये पेपर इजी था कि हार्ड था, ये बता दो। सो सारे प्रश्नों का जवाब इस वीडियो में आपको मिलने वाला है। सबसे पहले प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, जो भी बच्चे या पेरेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट सेक्शन में जल्दी से अपना नाम लिख करके बताओ कि आपको कितने मार्क्स मिल रहे हैं और आपने किस jnv के लिए फॉर्म अप्लाई किया है। जल्दी से कमेंट सेक्शन में लिख के बता दीजिए कि आपने किस jnv से फॉर्म भरा है, आपके मार्क्स कितने आ रहे हैं और आपकी कौन सी कैटेगरी है। ठीक है, अभी आ, सबसे पहले मैं आपके एक प्रश्न का उत्तर दूंगा, फिर मैं आपको बताऊंगा कि गांव वाले बच्चों को कम से कम कितने मार्क्स लाने होंगे, शहर के बच्चे को कितने मार्क्स लाने होंगे, बॉयज को, गर्ल्स को, एसटी, एससी, ओबीसी, जनरल, ये सारा कुछ इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। ठीक है, जब आपका एग्जाम हुआ था उससे पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया था जहां पर मैंने आपको बताया था कि एग्जाम से पहले एक्सपेक्टेड Cutoff क्या है। ठीक है, वो Cutoff मैंने बताई थी कि 100 में से 100 जो क्वेश्चन है वो बहुत इजी आ जाए, है ना, तो आपकी Cutoff क्या आ जाएगी। तो मैंने वहां पर जो Cutoff आपकी बताई थी वो थोड़ी सी हाई बताई थी, क्योंकि ऐसा माना जा रहा था कि सारा प्रश्न पत्र बिल्कुल इजी आएगा। लेकिन अब अगर बोनस मार्क की बात करें तो बेटा किसी भी प्रश्न में लगभग आपको बोनस मार्क नहीं मिलेगा। एक आध कोई प्रश्न ऐसा हो गया जो जवाहर नवोदय विद्यालय ने सोचा तो शायद उसमें बोनस मिले, बाकी किसी भी प्रश्न में बोनस तो नहीं मिलेगा। पहली बात। दूसरी बात, अब प्रश्न पत्र हार्ड था या इजी था, तो देखिए अगर कोई बच्चा ये कह दे कि सर मानसिक योग्यता में एक प्रश्न गलत हो गया, तो बेटा ये समझ लो कि सब कुछ गलत कर दिया आपने, क्योंकि मानसिक योग्यता के जो 40 प्रश्न आपको दिए गए थे एक भी प्रश्न उसमें हार्ड नहीं था। हार्ड का मतलब बिल्कुल ऐसा कोई प्रश्न था ही नहीं जिसके अंदर कंफ्यूजन पैदा हो, है ना। मात्र 15 मिनट में 40 प्रश्न सॉल्व हो सके ऐसा मानसिक योग्यता का आपका पूरा प्रश्न पत्र था। तो मानसिक योग्यता में मैं मानता हूं कि सभी बच्चों ने 40 में से 40 प्रश्न सही किए होंगे, 50 में से 50 मार्क्स उनको मिलेंगे। ठीक है, अब लेकिन मैथमेटिक्स की बात करते हैं, गणित की बात करते हैं। गणित के अंदर हम ये मान सकते हैं कि दो प्रश्न तो बिल्कुल ऐसे थे जो अच्छे अच्छे जो मास्टर लोग होते हैं ना, उनसे भी शायद सॉल्व ना हुआ हो। मतलब स्टार्टिंग में, फिर तो उनसे सॉल्व हो चुके होंगे, लेकिन स्टार्टिंग में जब वो पांच छह मिनट उसके ऊपर वर्क कर रहे थे प्रश्न के ऊपर, तो शायद दो प्रश्न ऐसे थे जहां पर उनको भी सोचना पड़ा कि भाई क्या होगा सॉल्यूशन इसका। ऐसे दो प्रश्न थे, एक तो रेलगाड़ी वाला प्रश्न था और दूसरा एक और प्रश्न था जहां पर लड़कियों की संख्या वाला एक आपके प्रश्न था मैथमेटिक्स में। तो ये दो प्रश्न बिल्कुल मेन प्रश्न थे। अब इन दो को छोड़ करके एक प्रश्न मैं और मानता हूं जो कि मैथमेटिक्स में बच्चों को कंफ्यूजन में डालता है, ठीक है। तो कुल मिलाकर के मानसिक योग्यता में जीरो, गणित के अंदर तीन और भाषा यानी मैं लैंग्वेज की बात करूं तो हिंदी लैंग्वेज के अंदर, हिंदी के अंदर लगभग दो प्रश्न ऐसे थे जो आपको कंफ्यूज कर रहे थे, ठीक है। तो कुल मिलाकर कितने प्रश्न हो गए? पांच प्रश्न। मार्क्स कितने हो गए? तो बेटा पांच तो सीधे हो गए और 1.25 और हो गए, है ना। तो कुल मिलाकर के 6.25 नंबर। अब कहने का मतलब क्या है कि लगभग बहुत सारे बच्चों ने जो है 6.25 नंबर के जो है क्वेश्चंस को रॉन्ग किया है, या फिर बाई चांस इसमें से भी 50% को यूं ही सॉल्व कर दिया है, है ना। तो अब सबसे पहले देखिए मैं आपको बताऊंगा OBC, ST, SC, boys, general girls, इनको कितना नंबर लाना है ताकि वो अपने आप को सेफ मान सके। लेकिन फिर भी मैं एक चीज बोलूंगा कि एक दो नंबर ऊपर नीचे फिर भी हो सकता है, क्योंकि वो डिपेंड करता है आपके jnv के ऊपर। इसीलिए मैं पूछ रहा हूं कि आपका कौन सा jnv है, कमेंट सेक्शन में लिख के बता दो, ठीक है। अब देखिए ये परीक्षा से पहले की cutoff मैं आपको पहले से बता चुका हूं। अब मैं जो आपको cutoff बता रहा हूं वो उसके बाद की है। कुल मिलाकर फॉर्म कितने भरे गए हैं आपको पता है, चौबीस लाख सड़सठ हजार तीन सौ सैंतालीस बच्चों ने फॉर्म भरा था। और यदि मैं एग्जाम की बात करूं तो लगभग 60% अटेंडेंस तो रही होगी, मतलब कि लगभग 17-18 लाख बच्चों ने एग्जाम आज दिया ही होगा, ठीक है। अब आइए बात करते हैं कि आपको कितना मार्क्स लाना पड़ेगा। तो आ, एग्जाम से पहले मैंने आपको ये cutoff जो है बताई थी कि भाई 97.5 के ऊपर जनरल कैटेगरी से जो बच्चे सामान्य से है ना, सामान्य कैटेगरी से, जनरल कैटेगरी से अर्बन मतलब कि शहरी, शहरी है और लड़का है, बॉय है, उसको बेटा 95 मार्क्स पर भी सिलेक्शन मिल जाएगा। अब जल्दी से बताओ कौन-कौन बच्चा इस कैटेगरी से बिलोंग करता है? सामान्य शहरी लड़का कौन है भाई? सामान्य शहरी लड़का 95 के ऊपर आपका लगभग सिलेक्शन हो जाएगा। अब सामान्य शहरी लड़की गर्ल, पहले मैंने 95 बताया था, लेकिन अब आपका सिलेक्शन 92.5 नंबर के ऊपर भी हो सकता है। फिर हम बात करते हैं रूरल, मतलब कि ग्रामीण, जो बच्चों ने ग्रामीण कोटे से फॉर्म भरा है 75% रिजर्वेशन के साथ, आरक्षण के साथ, तो वो बच्चे बेटा आप यहां पर देख सकते हैं सामान्य कैटेगरी से ग्रामीण बच्चे जो कि लड़के हैं बारानवे पॉइंट पांच के ऊपर आपका सिलेक्शन लगभग सेफ जोन में होगा। गर्ल्स के लिए 91.25 मार्क्स, ठीक है। तो ये थी सामान्य कैटेगरी की बात कि भी सामान्य कैटेगरी के शहरी, ग्रामीण लड़के और लड़कियों को कम से कम कितने नंबर लाने होंगे। अब चलिए बात करते हैं ओबीसी 27% रिजर्वेशन के साथ, 27% आरक्षण के साथ में है ओबीसी, ठीक है। ओबीसी के अंदर जो शहरी के, यहां पर जो बच्चे शहरी हैं और शहरी के अंदर जो लड़के हैं, बॉयज हैं, उनको पहले मैंने 96.25 मार्क्स बताए थे, लेकिन अब आपका सिलेक्शन 93.75 के ऊपर भी हो सकता है। 93.75 इस नंबर पर भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा। यदि आप ओबीसी कैटेगरी से है, शहरी कोटे से आपने फॉर्म भरा है और आप गर्ल हैं, लड़की हैं, तो इक्यानवे पॉइंट पच्चीस नंबर के ऊपर आप अपने आप को सेफ मान सकते हैं कि भाई मेरा सिलेक्शन हो जाएगा। यदि आप ओबीसी ग्रामीण कोटे से हैं, मतलब कि 75% का ये रिजर्वेशन भी आपको मिलेगा, 27% का ये रिजर्वेशन भी आपको मिलेगा, और आप बॉय हैं, लड़के हैं, तो आपको इक्यानवे पॉइंट पच्चीस नंबर के ऊपर आपका सिलेक्शन हो जाएगा, इक्यानवे पॉइंट दो पांच नंबर के ऊपर। और यदि आप ओबीसी 27%, ग्रामीण 75% और गर्ल्स 33.33% इस कोटे से यदि आपने फॉर्म भरा है, ये आपकी मान लीजिए है, तो यहां पर आपको 89.75 इस नंबर के ऊपर सिलेक्शन हो जाएगा। ये सारे नंबर 100 में से हैं, ठीक है, 100 में से मार्क्स मैं आपको बता रहा हूं। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं एससी कैटेगरी के बारे में, शेड्यूल कास्ट के बारे में। अब शेड्यूल कास्ट के अंदर यदि आप शहरी से हैं, शहरी से हैं, बॉय हैं, तो 90, 90 नंबर के ऊपर आपका सिलेक्शन होगा। यदि आप शेड्यूल कास्ट के अंदर शहरी से गर्ल लड़की हैं तो सत्तासी पॉइंट पांच नंबर के ऊपर आपका सिलेक्शन होगा। यदि आप एससी कैटेगरी रूरल ग्रामीण से हैं, बॉय हैं, तो सत्तासी पॉइंट पांच नंबर के ऊपर आपका सिलेक्शन होगा। यदि आप शेड्यूल कास्ट से ग्रामीण लड़की हैं तो छियासी नंबर के ऊपर लगभग आपका सिलेक्शन श्योर मान लीजिए।
नेक्स्ट हम बात करते हैं एसटी कैटेगरी के बारे में। एसटी कैटेगरी में क्या है, यदि आप शहरी से हैं, शहरी से हैं और बॉय हैं तो 87.5 ये कैटेगरी, ये जो है मैंने आपको एग्जाम से पहले Cutoff बताई थी और ये उसके बाद की हो गई। सत्तासी पॉइंट पांच के ऊपर आपका सिलेक्शन होगा। यदि आप शहरी से हैं, लड़की हैं तो छियासी नंबर के ऊपर होगा। यदि आप ग्रामीण हैं, बॉय हैं तो छियासी नंबर के ऊपर होगा। गर्ल हैं तो 83.5 नंबर के ऊपर आपका सिलेक्शन जो है इस कैटेगरी से हो पाएगा। ठीक है, तो ये थी सबसे मिनिमम Cutoff, यानी कि 83.5 मार्क्स वाले का भी लगभग सिलेक्शन होगा। तो यहां पर जहां हम लोग हाई Cutoff की बात कर रहे थे वहां पर लो Cutoff क्यों जाएगी, क्योंकि पांच से छह प्रश्न ऐसे हैं जहां पर बच्चों को, बहुत सारे बच्चों को जो है कंफ्यूजन हुई है, गलतियां हुई है, इस कारण से जो है आपकी ओवरऑल जो Cutoff है उसके ऊपर थोड़ा सा फर्क पड़ा है। अगर हम लोग मिनिमम मार्क्स की बात करें कि भाई साहब मिनिमम मार्क्स आपको कितने चाहिए, तो मैं और हाँ कितने क्वेश्चंस को आपको सही करना होगा मिनिमम, तो एक चीज मैं आपको बता दूं, मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, 40% लगभग हमें जो है अंक प्राप्त करने होते हैं हर सेक्शन में। तो मानसिक योग्यता के 40 प्रश्न थे, 40% का मतलब क्या हो गया, 16 प्रश्न, 16 प्रश्न हमें सही करने ही करने थे। और अगर 16 प्रश्न की हम बात करें, चार चौक सोलह हो गया 16, और 50 मार्क्स की यदि मैं बात करूं तो आपको 20 नंबर जो है, 16 प्रश्न 20 नंबर मानसिक योग्यता में आपके मिलने चाहिए। और यदि मैं गणित या भाषा की बात करूं तो गणित के अंदर कुल मिलाकर 20 प्रश्न होते हैं, इसका 40% मतलब कि 8 प्रश्न आपको सही करने पड़ेंगे। और यदि मैं यहां पर मार्क्स की बात करूं तो 10 नंबर आपको गणित में, 10 नंबर आपको भाषा में, 8 प्रश्न आपके गणित में, 8 प्रश्न आपके भाषा में कम से कम सही होने चाहिए, तो ही आप मेरिट के लिए क्वालिफाई कर सकते हैं, नहीं तो मेरिट में होने के बावजूद भी आपका सिलेक्शन नहीं होगा। अब जल्दी से बता दो आप कौन सी कैटेगरी से हैं, किस कोटे से आपने फॉर्म भरा है, कितने मार्क्स आपके आ रहे हैं, और, और कुछ अगर आपका प्रश्न है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइए। रही बात, यदि आपका कोई भाई, कोई बच्चा यदि नवोदय विद्यालय 2024 के लिए प्रिपरेशन कर रहा है तो हमारे एंड्रॉइड ऐप को आज ही इंस्टॉल करें, लिंक आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा, या फिर गूगल प्ले स्टोर के ऊपर All Rounder BSS सर्च करें, या फिर हमारे हेल्पलाइन नंबर seven six one zero eight seven nine one zero eight के ऊपर कॉल या व्हाट्सअप करें। सारथी बैच है नवोदय विद्यालय सिक्स के लिए, मारुति बैच है नवोदय विद्यालय नाइन्थ के लिए, योद्धा बैच है Sainik School सिक्स के लिए और सिपाही बैच है Sainik School नाइन्थ के लिए। ये सारे बैचेज आपको हमारे एंड्रॉइड ऐप के अंदर देखने को मिलेंगे। सारे फीचर्स जो है आपको यहाँ पर दिए गए हैं। सारथी बैच के अंदर जो है आपको बहुत ही अच्छी एक और फैसिलिटी है, एक मैथ्स की बुक, दो ओएमआर सीट, एक पेन और दो मॉडल पेपर बिल्कुल फ्री में जो है आपके घर भेजे जाते हैं। मैं मिलूंगा ऐसी किसी नेक्स्ट खास वीडियो में। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइएगा। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।